नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Studyland पर। आज का हमारा टॉपिक होगा कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां और कुछ महत्वपूर्ण अवार्ड्स। आइए देखते हैं। सबसे पहले है सेबी। सेबी की जो फर्स्ट फीमेल हेड बनी है माधवी पुरी बुच। माधवी पुरी बुच जो कि फर्स्ट फीमेल हेड बनी है सेबी की। यह इसकी स्थापना कब की गई थी? 1988 में इसकी स्थापना की गई थी। और किस एक्ट के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी? वो है एक्ट 1991 के द्वारा इसकी स्थापना, सेबी की स्थापना की गई थी। और सेबी का जो हेड क्वार्टर पूछ लिया जाए तो कहाँ है? तो मुंबई, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद है O N G C. O N G C की फर्स्ट फीमेल हेड कौन है? फर्स्ट फीमेल जो हेड बनी है वो उसका नाम है अलका मित्तल। उसके बाद है जे एन यू, जो कि दिल्ली में यूनिवर्सिटी है, जे एन यू की first female, first female head कौन बनी है? वो है सतीत्री धुलपुड़ी। सतीत्री धुलपुड़ी इसकी हेड बनी है। उसके बाद है National Highway Authority of India, N H A I, National Highway Authority of India, इसकी जो कि फर्स्ट फीमेल हेड बनी है वो कौन है? Alka Upadhyay. Alka Upadhyay N H A I की हेड बनी है, National Highway Authority of India. उसके बाद है एफ ए टी एफ, इसके जो, इसके जो हेड बने हैं वो टी राजा कुमार, टी राजा कुमार, टी राजा कुमार इसके एफ ए टी एफ के हेड बने हैं। यानी यह इसका काम क्या होता है? गतिविधियों को रोकना, गतिविधि को रोकना, जैसे क्वेश्चन भी हाल ही में पूछ लिया जाए, एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में किसे शामिल किया गया है? जो कि ग्रे लिस्ट में एफ ए टी एफ की लिस्ट में किसे शामिल किया गया है, वो है U A E, U A E, U A E देश को शामिल किया गया है। उसके बाद है इसका हेडक्वार्टर पूछ लिया जाए तो कहाँ है? पेरिस फ्रांस में, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। उसके बाद है नेताजी अवार्ड। नेताजी अवार्ड यह है सुभाष चंद्र बोस के नेताजी के नाम पर शुरू किया गया है और यह जो हाल ही में मिला है वो है जापान के पूर्व पीएम शिंजो अबे। शिंजो अबे को नेताजी अवार्ड हाल ही में दिया गया है। उसके बाद है मदर टेरेसा अवार्ड। हाल ही में किसको मिला है? अनिल प्रकाश जोशी को। अनिल अनिल प्रकाश जोशी को मदर टेरेसा अवार्ड मिला है। उसके बाद है छप्पनवा ज्ञानपीठ, छप्पनवा ज्ञानपीठ अवार्ड किससे मिला है? तो वो है नील नीलमणि फूफण। नीलमणि फूफण को छप्पनवा ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। उसके बाद है अगर यह पूछ ली जाए कि सत्तावनवा ज्ञानपीठ अवार्ड किसे मिला है, वो है दामोदर मोजो। दामोदर मोजो को सत्तावनवा ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। उसके बाद है एक पूछ लिया जाए, एक फेमस है तेजपुर की लीची। तेजपुर की लीची कहाँ की फेमस है? तो वो है असम, असम की, असम की फेमस लीची है तेजपुर की लीची, जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है। और उसके बाद है शाही लीची।
शाही लीची कहाँ की है? ये बिहार की है। इसको भी जीआई टैग मिला है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है पैंतीसवां जो सूरजकुंड मेला है, जिसका आयोजन हरियाणा के फरीदाबाद हरियाणा के फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में इसका आयोजन किया जाता है। इसका जो 2022 का एक थीम स्टेट होता है और एक सहभागी देश होता है। तो इस बार थीम स्टेट किसको चुना गया है? तो वो जे एंड के को 2022 का थीम स्टेट चुना गया है। और वहीं अगर पूछ लिया जाए तो सहभागी देश कौन सा है? वह है उज्बेकिस्तान। सहभागी देश उज्बेकिस्तान को चुना गया है। उसके बाद है इमानती, मान, इमानती क्या है? इमानती पूछ लिया जाए कि इमानती चर्चा में है, हाल ही में चर्चा में है, तो ये क्या है? तो ये एक चक्रवात है। एक, एक पॉइंट और है, स्नेक आइलैंड। स्नेक आइलैंड ये चर्चा में है, तो ये काला सागर में स्थित, काला सागर में स्थित, यानी काला सागर किसका है? ये यूक्रेन का है। तो काला सागर में स्थित एक आइलैंड है स्नेक आइलैंड। उसके बाद है हाल ही में चर्चा में है कवच। कवच क्या है? कवच यह ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है। ट्रेन सुरक्षा प्रणाली है, यानी जैसे एक ट्रेन इस साइड से आ रही है और एक, एक, एक ट्रेन इस साइड से आ रही है और सेम पटरी पे है, तो इन पे एक ऐसा सिस्टम डिवाइस लगाया गया है जिससे इनको पता लग जाएगा कि सामने ट्रेन आ रही है, तो इसे दुर्घटना होने से बचाया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, होशोल होयसला मंदिर ये कहाँ है? ये कर्नाटक कर्नाटक राज्य में है, जिसको यूनेस्को यूनेस्को की जो साइट है उसमें शामिल किया गया है, यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है इसको, होयसला मंदिर को। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है statue of equality. Statue of equality कहाँ है ये पूछा जाए तो ये हैदराबाद हैदराबाद में बनाई गई है। ये संत रामानुजाचार्य की मूर्ति है। पूछ लिया जाए तो स्टैचू ऑफ इक्वलिटी कहाँ है? हैदराबाद में है और इसका संबंध संत रामानुजाचार्य संत रामानुजाचार्य से स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का संबंध है। संत रामानुजाचार्य का बचपन का नाम क्या है? लक्ष्मण। और यह पंचलोहा से बनी मूर्ति है जो कि 216 फीट ऊंची है, जिसका जिसका उद्घाटन 5 फरवरी को 2022 को भारत के पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। और 5 फरवरी को ही संत रामानुजाचार्य के इस इस उपलक्ष्य में 5 फरवरी को समानता दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। बाद है लता मंगेशकर। लता मंगेशकर से क्वेश्चन भी पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो इनका सबसे पहले जन्म पूछ लिया जाए तो कब हुआ था? अट्ठाईस फरवरी 1929 में इनका जन्म हुआ था। इनके बचपन का नाम क्या था? हेमा। इनके बचपन का नाम हेमा था और 6 फरवरी 2022 को इनका निधन हो गया। उसके बाद है इन इन्होंने 1969 में पद्म भूषण और 1989 में फिल्म, फिल्म जगत का सबसे स, जो सर्वोच्च सम्मान है दादा साहब फाल्के, दादा साहब अवार्ड से सम्मानित किया गया है 1989 में। उसके बाद है नाइनटीन, 1999 में इनको पद्म विभूषण, पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। और वहीं उसके बाद 2001 में इनको भारत का जो कि सर्वोच्च सम्मान है भारत रत्न, भारत रत्न से सम्मानित किया गया। एक क्वेश्चन है दोस्तों कि जो हमारे जो पद्म सम्मान होते हैं ये संविधान की किस अनुसूची के द्वारा दिए जाते हैं, यानी किस आर्टिकल के द्वारा इनको दिया जाता है, मुझे कमेंट सेक्शन में इसको ज़रूर बताएं। एक है दोस्तों साइंस के एक दो पॉइंट है, जैसे मुकुलन पूछ लिया जाए यह क्या है, ये एसआई में भी इसका क्वेश्चन आया है। तो मुकुलन अमीबा, अमीबा का, अमीबा का जो जनन, जनन होता है वह मुकुलन विधि द्वारा होता है, मुकुलन विधि द्वारा इसका जनन होता है। उसके बाद है इससे मिलता जुलता एक खंडन। खंडन क्या है? खंडन शैवाल का जनन, शैवाल का जनन खंडन विधि द्वारा होता है। यानी दोस्तों ऐसा ही में अगर इससे क्वेश्चन आ सकता है मुकुलन से, मुकुलन से तो खंडन से भी क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत ज़्यादा है। और वहीं लैंगिक जनन, लैंगिक जनन बीजों से, बीजों से नए पादप उत्पन्न होना, होना यह लैंगिक जनन विधि द्वारा होता है। उसके बाद है प्रोटीन। प्रोटीन क्या है? यह जटिल नाइट्रोजन युक्त यौगिक है, उसके बाद है विटामिन। विटामिन क्या है? यह जटिल कार्बनिक युक्त यौगिक है। जैसे विटामिन है, विटामिन, विटामिन में पूछ लिया जाता है कि वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं और जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं। तो विटामिन बी सी, जो विटामिन बी और सी है, ये ऐसे विटामिन है जो कि जल में घुलनशील है, घुलनशील है। और जो बच गया है ए डी ई के, ये वसा में घुलनशील है, वसा में घुलनशील विटामिन है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा एक छोटा सा टॉपिक current affair को लेकर, आई होप आपको ये समझ आया होगा। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। तब तक के लिए पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। धन्यवाद।